एक मिनट नहीं, कुछ सेकंड्स। ठीक है। Hello hello, good evening everyone, good evening. अच्छा, आज स्टार्ट करने से पहले ये तो सभी को पता है कि हम सिक्स्थ चैप्टर के बारे में पढ़ रहे हैं जिसका नाम है लाइंस एंड एंगल्स। लेकिन अभी क्या स्क्रीन पर आपको ज्योमेट्री दिखाई दे रहा है, ऐसा क्यों? क्योंकि जो लाइंस एंड एंगल्स है वो ज्योमेट्री का ही पार्ट है, ठीक है, इसलिए हम ज्योमेट्री के बारे में पढ़ रहे हैं मोटा मोटा। वैसे अगर आप चैप्टर वाइज उसमें से एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग देखोगे तो यस, आपका सिक्स्थ चैप्टर है लाइंस एंड एंगल्स या रेखाएँ एवं कोण, ठीक है, ये आपकी बात बिल्कुल सही होगी। अच्छा, जब तक ये बताएँगे, अभी सारे बच्चे ये बताएँगे कि हमने लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था। सभी बच्चे बताएँगे कि हमने लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था।
Sir complementary angle, supplementary angle.
Correct, और
Sir adjacent angles.
बढ़िया, नाइस। हाँ बिल्कुल, आपने सही बोला कि पिछली क्लास में हमने क्या-क्या पढ़ा, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स और सप्लीमेंट्री एंगल्स के बारे में पढ़ा, जहाँ हमने इन दोनों की डेफिनेशन भी पढ़ी कि कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या होता है यानी कि पूरक कोण क्या होता है, और उसके बाद हमने संपूरक यानी कि सप्लीमेंट्री एंगल्स के बारे में पढ़ा। इसके बाद हमने एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो कि था आसन्न कोण या फिर एडजेसेंट एंगल्स, इनके बारे में सीखा, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, अब हम इन दोनों ही कॉन्सेप्ट पर बेस्ड एक क्वेश्चन कर लेते हैं। इनमें से किसी भी एक कॉन्सेप्ट पर बेस्ड होगा जो कि अब आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। क्वेश्चन को सभी को ध्यान से पढ़ना है और सभी बच्चों को पोल सेक्शन में जाके अपना आंसर करना है कि इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन क्या है मैं वो बोल देता हूं कि जो आपको चित्र दे रखा है, जो फिगर दे रखा है, उसमें ये बताना है कि क्या कोण एक और दो आसन्न कोण है। अच्छा, उसमें ना चार ऑप्शंस होंगे, आपको दो ही यूज करने हैं। आप अभी पोल सेक्शन में जाके देखोगे तो वहां चार ऑप्शंस होंगे, आपको उनमें से दो ही मानने हैं, या तो ए या बी, ठीक है, सी और डी नहीं होंगे। तो आपको ए और बी में से ही आंसर देना है। सभी बच्चे आंसर करेंगे। क्वेश्चन सभी को स्क्रीन पर दिख रहा होगा। क्वेश्चन क्या है कि क्या कोण एक और कोण दो आसन्न कोण है, are angles A and B adjacent angles. तो आपको एडजेसेंट एंगल्स की डेफिनेशन पता ही है, लास्ट क्लास में हम डिस्कस किया है, बस वही आप सभी को बताना है। सभी बच्चे आंसर करेंगे, बहुत बढ़िया, काफी बच्चे आंसर कर चुके हैं। अच्छा, आप अपने नोट्स की हेल्प ले सकते हो। अगर कोई भी बच्चा कंफ्यूज होता है कि कैसे पहचानना है तो आप अपने नोट्स की भी हेल्प ले सकते हो कि एडजेसेंट एंगल्स क्या होते हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया, काफी बच्चे आंसर कर चुके हैं। लास्ट के 10 सेकंड और वेट करते हैं, केवल 10 सेकंड और वेट करेंगे, सभी बच्चे आंसर करेंगे।
केवल दस सेकंड और वेट कर रहे हैं हम, ठीक है। अच्छा, अभी अभी जिस भी बच्चे ने ज्वाइन किया है, हम अभी रिकॉल टेस्ट कर रहे हैं, यानी कि पिछले क्लास में जो भी कॉन्सेप्ट पढ़ा था उसी पर बेस्ड हम एक क्वेश्चन कर रहे हैं, जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। इसका आंसर सभी बच्चों को पोल सेक्शन में जाके करना है, कमेंट में कोई भी आंसर नहीं लिखेगा, ठीक है। बहुत बढ़िया। अब हम पांच सेकंड और वेट करेंगे। Five four three two one, ठीक है, समय समाप्त। चलिए अब हम इस क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन ये है कि जो ये फिगर हमें दे रखा है उसमें क्या कोण एक और कोण दो आसन्न कोण है, तो चलिए चेक कर लेते हैं। अच्छा, मैं ना जल्दी से आपको याद दिला देता हूं कि हमें क्या-क्या चाहिए होता है। एक तो हमें कॉमन वर्टेक्स या फिर कॉमन शीर्ष चाहिए दोनों कोणों में। क्या चाहिए? कॉमन वर्टेक्स या फिर कॉमन शीर्ष। अच्छा, हिंदी में कॉमन को उभयनिष्ठ कहते हैं। अब मैंने इंग्लिश में क्यों लिखा है? क्योंकि सभी बच्चे कॉमन का मतलब भी जानते हैं, चाहे वो हिंदी मीडियम से है या इंग्लिश मीडियम से, ठीक है। एक हमें चाहिए कॉमन साइड, दोनों एंगल्स में कॉमन साइड भी होनी चाहिए, साइड मतलब कॉमन भुजा भी होनी चाहिए। और तीसरा क्या है कि जो कॉमन भुजा है, जो कॉमन भुजा है या जो कॉमन साइड है, एंगल्स उसके अपोजिट साइड्स होने चाहिए या विपरीत दिशा में होने चाहिए, अपोजिट साइड होने चाहिए। हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल सही। अगर आपको ये तीनों कॉन्सेप्ट पता है या तीनों पॉइंट्स पता है तो आप आसानी से बता सकते हो कि कोई भी दिए गए दो कोण आसन है या नहीं है। अच्छा, अब हमें कैसे चेक करना है, तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं। सबसे पहले मैं कोण एक को बना देता हूं। कोण एक में एक तो ये वाली रेखा यूज हो रही है, ठीक है, लाइन मतलब ये वाली, और एक ये वाली, ठीक है, भुजा, भुजा कह सकते हैं इसको, ये दो भुजाएं यूज हो रही हैं, ठीक है। कोण नंबर दो में, कोण नंबर दो में एक तो ये वाली है जो यूज हो रही है और एक ये वाली यूज हो रही है। अब हमें क्या देखना है, यदि मैं यहां से देखूं तो कोण नंबर दो के लिए तो वर्टेक्स ये हो जाएगा ना, या शीर्ष। वर्टेक्स क्या होता है, जहां भी दोनों भुजाएं आके मिलती हैं वो वर्टेक्स कहलाता है। तो कोण नंबर दो में तो ये हो गया, जबकि कोण नंबर एक में या एंगल वन में वर्टेक्स ये वाला होगा। क्यों? क्योंकि इसके लिए कोण एक के लिए या एंगल वन के लिए एक तो ये वाली भुजा है और एक ये वाली, और दोनों इस ब्लू वाले पॉइंट पर या नीले वाले बिंदु पर आके मिल रही हैं, ठीक है। तो दोनों के लिए हमने शीर्ष पहचान लिया कि शीर्ष कौन से होंगे। बहुत बढ़िया। तो इसका मतलब अब अगर मैं पहला ही पॉइंट देखूं तो उसमें क्या है कि कॉमन शीर्ष होना चाहिए, मतलब दोनों ही कोणों में केवल एक ही शीर्ष होना चाहिए और वो कॉमन होना चाहिए। लेकिन यहां हम क्लियरली देख सकते हैं कि जो कोण दो है उसमें ये वाला वर्टेक्स है और कोण एक में ये वाला वर्टेक्स है, ठीक है। तो दोनों ही वर्टेक्स ये तो अलग-अलग हो गए, इसका मतलब पहली कंडीशन ही गलत हो गई, कॉमन शीर्ष तो है ही नहीं। अगर नहीं है तो हम वहीं से कह सकते हैं कि वो आसन्न कोण नहीं होंगे। इसका मतलब जो ऑप्शन बी है वो करेक्ट आंसर होगा।
अच्छा, इसमें ना काफी बच्चों ने ऑप्शन ए भी आंसर दिया था। अभी सभी बच्चे कमेंट में लिख के बताएंगे कि आपको समझ में आया या नहीं आया। सभी बच्चे लिख के बताएंगे। हाँ, रिपीट कर दो, ठीक है। पहले बाकी काफी बच्चों को ये देख लेना तो कि डाउट किस किस को है, ठीक है। मैं रिपीट कर भी रहा हूं वैसे, बट अभी तक किस किस को समझ में आया वो बताएंगे। सभी बच्चे लिख के बताएंगे कमेंट में, ठीक है। मैं रिपीट करने के लिए एक बार इसको इरेज कर देता हूं, ठीक है। हाँ, रिपीट कर रहा हूं, बिल्कुल। दो बच्चों ने बोला रिपीट कर दो, बिल्कुल रिपीट करूंगा, बिल्कुल रिपीट करेंगे, बिल्कुल। अच्छा, निपी कुमार जी कह रहे हैं उनको समझ में नहीं आया, कोई बात नहीं, रिपीट कर रहे हैं। हाँ जी, चलिए, सभी की, हाँ सभी बच्चों की डिमांड पे कि रिपीट करना है तो चलिए रिपीट करते हैं, दोबारा से देखते हैं। अब मैं, अब ना मैं आप सभी से पूछूंगा और आपको कमेंट में आंसर देना है। कैसे? मैं कुछ इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछूंगा, ठीक है। एक तो मैंने ये वाली भुजा बना ली, एक मैंने ये वाली भुजा बना ली, ठीक है। अब मैंने इस भुजा को नाम दिया है ए, इस भुजा को नाम दिया है बी, ठीक है। अच्छा, इस पूरी भुजा को या बी कह सकते हो, ये जो यहां से यहां तक है इसको ही आप बी कह सकते हो, ठीक है। और क्या है, तीसरी भुजा हो गई सी, तीसरी भुजा क्या हो गई, तीसरी भुजा हो गई सी। अच्छा, इनका इन एबीसी से कोई लेना देना नहीं है, मैंने बस ऐसे ही नाम दे दिया है कुछ भी। आप अपने अकॉर्डिंग एबीसी दे सकते हो, पी क्यू आर दे सकते हो, एक्स वाई जेड दे सकते हो, अपनी सुविधा के हिसाब से आप कुछ भी नाम दे सकते हो, ठीक है। अब आपको क्या बताना है कि कोण नंबर एक में कौन कौन सी भुजा यूज हो रही है। सभी बच्चे कमेंट में बता, सभी नहीं बताएंगे, जिन्होंने रिपीट के लिए बोला है, जिनको समझ में नहीं आया, ठीक है। आपको यह बताना है कि कोण नंबर एक में कौन कौन सी भुजा काम में आ रही है, ठीक है। ये सभी को कमेंट में लिख के बताना है। जल्दी से कमेंट में लिख के बताइए कि कोण नंबर एक में, अच्छा कोण नंबर एक तो क्लियर ही दिख रहा है ना, ये वाला है कोण नंबर एक, इसमें एक तो ये वाली भुजा है जिसका आपको नाम लिखना है, और एक दूसरी कौन सी है, दूसरी मैं रेड कलर से बना देता हूं, एक ये वाली भुजा है। जल्दी से बताइए ये सभी को। दो भुजाएं होंगी, चाहे हिसार सिटी के नाम से जो भी बच्चा, दो भुजा होंगी ना कोण नंबर एक के लिए। कभी भी कोई भी कोण अकेली भुजा से तो नहीं बन सकता, हमेशा किसी भी कोण को बनने के लिए हमें दो भुजाएं चाहिए होती हैं, बी और ओ। बी और ओ, सो, ओ तो मैंने यहां तो भुजाएं तीन है ना, एक तो ए, एक बी और तीसरी सी। इन तीनों में से बताना है आपको कौन कौन सी भुजा यूज हो रही है। शिवकांत के नाम से जो भी बच्चा, आपका ना ऐसे कमेंट कोई भी मायने नहीं रख रहा, आप अजीब सा कमेंट कर रहे हो।
हाँ जल्दी से बताइए। अरे सभी बच्चे बताएँगे, अभी तो दो तीन बच्चों ने बताया है। कौन नंबर एक में कौन कौन सी भुजा काम में आ रही है, जल्दी से बताइए। हाँ अभी सही है, ठीक है। अच्छा, अमन के नाम से जो बच्चा है, निप्पी कुमार के नाम से जो बच्चा है, हिसार सिटी के नाम से जो बच्चा है, जतिन और सीमा रानी, केवल पाँच बच्चों ने अभी तक सही आंसर किया है। अच्छा, बाकी का तो आंसर सही था ना, बहुत बढ़िया। हमें दो भुजाएँ काम में आ रही है, एक तो ये वाली भुजा, भुजा सी, बिल्कुल सही बात है सभी की, और एक बी वाली भुजा, ठीक है। ये दो भुजाएँ काम में आ रही है किसमें, कोण नंबर एक में, ठीक है। अब इसी तरह कोण नंबर दो में बताना है सभी को, क्वेश्चन चेंज हो चुका है। कोण नंबर दो में कौन कौन सी भुजाएँ काम में आ रही हैं ये आपको बताना है। कोण नंबर दो में कौन कौन सी भुजाएँ काम में आ रही हैं, दो कहां है, दो ये रहा, इसमें कौन कौन सी भुजाएँ काम में आ रही हैं ये आप सभी को बताना है। सभी बच्चे बताएँगे, सभी बच्चे, बहुत बढ़िया, सभी का आंसर एकदम सही है, बहुत बढ़िया। आपने सभी ने सही बताया कि एक तो है भुजा ए जो कि काम में आ रही है, और एक है ये वाली भुजा, ठीक है, ये वाली भुजा हो गई, मान लो इसको बी बोला है हमने, बहुत बढ़िया, ठीक है। अगर मैं अब वर्टेक्स क्या होता है, देखिए हमें क्या देखना है कि पहले कॉमन वर्टेक्स होना चाहिए। वर्टेक्स क्या होता है किसी भी एंगल के लिए कि जहाँ भी दोनों भुजाएँ, उस एंगल की जो दो भुजाएँ होती हैं वो जहाँ भी आके मिलती है वो वर्टेक्स होता है। तो यदि मैं कोण एक का वर्टेक्स देखूँ तो ये वाला हो जाएगा, ब्लू वाला, ये वाला हो जाएगा, क्या हो जाएगा वर्टेक्स या फिर शीर्ष। शीर्ष क्या होता है, जहाँ भी दोनों साइड से दोनों भुजाएँ आके मिलती हैं वो वर्टेक्स या शीर्ष होगा, ठीक है। कोण एक के लिए ये वाला हो गया, कोण दो के लिए ये वाला हो गया, कोण दो के लिए वर्टेक्स ये वाला हो गया या फिर शीर्ष। क्यों? क्योंकि कोण दो में दोनों भुजाएँ इस बिंदु पे आके मिल रही हैं। हाँ जी, समझ गए ना। तो अभी यहाँ से क्या पता चला हमें कि दोनों कोणों को बनाने के लिए अलग-अलग शीर्ष की जरूरत है, ठीक है। दोनों कोणों में जो शीर्ष है वो अलग-अलग है, यानी कि कॉमन नहीं है, जबकि आसन्न कोण होने के लिए कॉमन शीर्ष होना जरूरी है या कॉमन वर्टेक्स होना जरूरी है, और वो तो है ही नहीं है। अगर नहीं है तो हम ये कहेंगे कि जो कोण नंबर एक है और कोण नंबर दो है वो आसन्न कोण नहीं होंगे। बिल्कुल सही। अच्छा, अभी आ गया ना समझ में सभी के, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया। अगर आपके समझ में आ गया तो चलिए हम आज का पहला कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं जिसका नाम है शीर्षाभिमुख कोण या फिर वर्टिकली Opposite Angles, ठीक है। अब ये क्या होता है, ठीक है, इसकी ना कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूँ कि जब भी शीर्षाभिमुख कोण की हम बात करते हैं तो हमेशा वह दो कोण होने चाहिए।
दो कोण यानी कि टू एंगल्स होने चाहिए। अब ऐसा क्यों? क्योंकि अकेला कोण कभी भी शीर्षाभिमुख नहीं हो सकता। जब भी हम शीर्षाभिमुख की बात करेंगे तो हमेशा ये बोलेंगे कि कोई भी दो कोण शीर्षाभिमुख हैं या नहीं। पहली चीज ये कि दो कोण होने चाहिए वहाँ, ठीक है। दूसरा ये, अब इसके मेन कॉन्सेप्ट पर आते हैं। तो मान लो एक रेखा ये है और दूसरी रेखा ये है, ठीक है। ये दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट या प्रतिच्छेद कर रही है इस बिंदु पर, ठीक है। ये क्या कहलाता है? इंटरसेक्टिंग पॉइंट या प्रतिच्छेदी बिंदु। क्या कहलाता है ये? प्रतिच्छेदी बिंदु। हाँ जी, या फिर इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स अगर इंग्लिश में चाहो तो आप लिख सकते हो। अब यहाँ बता सकते हो टोटल कितने कोण बनते हैं, इसके बारे में हमने पहले भी थोड़ी सी तो बात की है। यहाँ टोटल कितने कोण बन रहे हैं? अच्छा चलिए गिन लेते हैं हम, ठीक है, सभी मिलके गिनेंगे। अच्छा बता चुके हैं क्या? बहुत बढ़िया, जिसका भी आंसर आ रहा है ना, एक तो ये रहा, एक ये रहा, एक ये है और एक ये वाला है, ठीक है। इस एरो को भूल जाओ, ऐसा करता हूं मैं इस एरो को यहाँ से हटा देता हूं ताकि आपको ये कुछ भी कंफ्यूजन ना रहे, ठीक है। मैं एरो को यहाँ से हटा रहा हूं, ठीक है। उसके चक्कर में लाइन भी यहाँ से हट गई है, तो मैं लाइंस दोबारा से बना रहा हूं। और बिल्कुल आपका आंसर सभी बच्चों का एकदम सही है कि यहाँ चार कोण बन रहे हैं। यहाँ आप इनको गिन भी सकते हो, कोण नंबर एक, दो, तीन और चार, ठीक है। तो जब भी हम शीर्षाभिमुख कोण की बात करेंगे तो वहाँ हमेशा प्रतिच्छेदी रेखाएँ या फिर इंटरसेक्टिंग लाइंस का होना जरूरी है। जहाँ भी लाइंस इंटरसेक्ट, इंटरसेक्ट करेंगी एक दूसरे को, वहाँ शीर्षाभिमुख कोण जरूर बनेंगे। अब क्वेश्चन आता है कि शीर्षाभिमुख कोण होते क्या है आखिरकार, तो चलिए वो समझ लेते हैं। तो डेफिनेशन सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे कि जब भी कोई भी दो रेखाएँ आपस में प्रतिच्छेद करती है तो जो चार कोण बनते हैं उनमें जो आमने सामने वाले कोण होते हैं, बिल्कुल सही बात है, सीमा रानी ने जो भी कमेंट किया एकदम सही है आपका। अच्छा, आपने ना इक्वल की बात किया है, अभी हम वर्टिकल Opposite Angles की बात कर रहे हैं, आपने एक स्टेप आगे का बता दिया है। पहले हम एंगल्स को पहचानना तो सीख लें, आपका भी सही है बिल्कुल, नहीं 90 डिग्री नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। हाँ, हम किस पे थे? वर्टिकली Opposite Angles पर थे। तो जो आमने सामने वाले कोण होते हैं वो वर्टिकली Opposite Angles या फिर शीर्षाभिमुख कोण कहलाते हैं। तो आमने सामने का क्या मतलब है, चलिए इनसे पहचानते हैं। यहाँ चार कोण बने हुए हैं। अगर मुझे कोण नंबर दो का, अगर मुझे कोण नंबर दो का वर्टिकली अपोजिट एंगल या फिर शीर्षाभिमुख कोण निकालना है तो मैं कैसे निकालूँगा? तो मैं इसके सामने वाला कोण देखूँगा।
अगर आप यहाँ से दो देखोगे तो इसके बगल वाला कोण है, साइड वाला कोण है। इसी तरह तीन भी इसके सामने वाला नहीं है तो साइड वाला ही है। जबकि अगर एंगल फोर को देखोगे तो ये इसके सामने वाला अपोजिट एंगल है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो दो का कोण दो का वर्टिकली अपोजिट एंगल होगा वो होगा कोण चार। बिल्कुल सही आंसर। अच्छा, अब सभी को ये समझ में आया? अगर समझ में आया है तो आपको ये बताना है कि कोण चार का वर्टिकली अपोजिट कौन सा होगा। फिगर में से देख के बताना है कोण चार का वर्टिकली अपोजिट कौन सा होगा, कोण चार का शीर्षाभिमुख कोण कौन सा होगा। सभी बच्चे बताएँगे, सभी बच्चे बिल्कुल सही है। कोण चार का कौन सा होगा? कोण दो, बिल्कुल सही है। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि कोण चार एंड कोण दो, ठीक है, angle four and angle two are vertically opposite angles, या फिर ये शीर्षाभिमुख कोण है। ये क्या है? शीर्षाभिमुख कोण है, ठीक है। इसी तरह से सभी बच्चे बताएँगे कोण एक का शीर्षाभिमुख कोण क्या है, कोण एक का शीर्षाभिमुख कोण क्या है, जल्दी से बताएँगे। कोण एक का शीर्षाभिमुख कोण है तीन, बिल्कुल सही समझा आपने, क्योंकि कोण एक के बिल्कुल सामने कोण तीन है, चार इसके बगल में है और दो इसके बगल में है। तो हम ये कहेंगे कि कोण एक और तीन भी, रिपीट कर दूँ, हाँ रिपीट भी कर देता हूँ कि कोण एक और तीन कैसे हैं, वर्टिकली Opposite Angles या फिर शीर्षाभिमुख कोण है, ठीक है। ये अच्छा, यहाँ से हम दोबारा से समझ लेते हैं, किसी बच्चे का डाउट है। वर्टिकली Opposite Angles क्या होते हैं, ये मैंने अभी समझाया कि जहाँ पे दो रेखाएँ आपस में एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं, प्रतिच्छेद कर, करती है मतलब काटती हैं, इंटरसेक्ट करती हैं, तो वह चार कोण बनते हैं टोटल। उन चार कोणों में से जो बिल्कुल आमने सामने वाले कोण होते हैं, जो बिल्कुल अपोजिट एंगल्स होते हैं, उनको हम वर्टिकली Opposite Angles या फिर हिंदी में शीर्षाभिमुख कोण कहते हैं, ठीक है। इसको हम डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं। हाँ जी, अमन के नाम से जो भी बच्चा आप ध्यान से समझोगे, डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं। मान लो मुझे कोण एक का शीर्षाभिमुख कोण निकालना है, तो मैं कैसे निकालूँगा? तो मैं चेक करता हूँ कि इसके सामने वाला कोण कौन सा है। हालाँकि आपको क्लियर दिख भी रहा होगा, लेकिन यदि मैं यहाँ से देखूँ तो जो चार है, कोण नंबर चार वो इसके साइड वाला है, कोण नंबर दो भी इसके साइड वाला है, लेकिन कोण नंबर तीन इसके जस्ट अपोजिट है, मतलब बिल्कुल सामने है। इसका मतलब क्या है कि कोण एक एंड कोण तीन ये दोनों शीर्षाभिमुख कोण हैं या फिर वर्टिकली Opposite Angles हैं, या फिर कैसे हैं, वर्टिकली Opposite Angles हैं, ठीक है। एक और तीन पहचान लिया। इसी तरह यदि मैं कोण दो की बात करूँ, ठीक है, अच्छा एक ही बच्चा बताएगा केवल, अमन के नाम से है, कोण दो के सामने वाला कोण कौन सा है? अमन के नाम से जो बच्चा है, अमन इंदौरा, वो ही बताएगा केवल कि कोण दो के सामने, बिल्कुल सही बात है। अब आप सामने वाला पहचानना सीख गए, तो कोण दो के सामने वाला है कोण चार, तो हम ये कहेंगे कि कोण दो और कोण चार भी शीर्षाभिमुख कोण हैं। कैसे हैं? ये दोनों भी शीर्षाभिमुख कोण हैं।
ठीक है, ये सभी आपको दोनों दोनों चीजों में ये कॉन्सेप्ट याद रखने हैं। आप यहाँ से भी कह सकते हो कि जो कोण एक और कोण तीन है वो शीर्षाभिमुख है और दो और चार है वो भी शीर्षाभिमुख है। ठीक है, अगर आपको इतना पता है कि ये शीर्षाभिमुख कोण है तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आता है। ठीक है, कि जो शीर्षाभिमुख कोण होते हैं वो आपस में बराबर भी होते हैं। सभी बच्चे याद रखेंगे कि जो शीर्षाभिमुख कोण होते हैं वो हमेशा बराबर होते हैं, उनमें कोई भी कंडीशन नहीं होती। अगर शीर्षाभिमुख हैं तो बराबर होंगे ही। ठीक है, यहाँ से याद रखेंगे। अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि यदि एक और तीन शीर्षाभिमुख हैं तो हम यहाँ से लिख सकते हैं कि कोण एक बराबर कोण तीन। ठीक है, इसी तरह से दो और चार शीर्षाभिमुख थे तो हम यहाँ से लिख सकते हैं कोण दो बराबर कोण चार। ठीक है, तो यहाँ से दो चीजें हमने सीखी, क्या कि एक तो शीर्षाभिमुख कोण होते क्या है, मतलब वर्टिकली Opposite Angles क्या होते हैं उनको पहचानना सीखा पहला तो। दूसरा कॉन्सेप्ट क्या सीखा कि जो वर्टिकली Opposite Angles होते हैं वो इक्वल होते हैं, जो शीर्षाभिमुख कोण होते हैं वो हमेशा बराबर होते हैं। ठीक है, ये दो चीजें समझ में आई सभी के? जल्दी से कमेंट में बताइए, अनम्यूट करके भी अगर कोई डाउट है तो आप बता सकते हो। अगर सभी के समझ में आया ना, सभी बच्चे बताएँगे कमेंट में लिख के। अगर आपके समझ में आया है तो अब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, फिर आपको और अच्छी तरह से ये समझ में आ जाएगा। सभी को समझ में आया ना? बहुत बढ़िया। अगर ये सभी को समझ में आया तो चलिए अब हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अब इस जो क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिखेगा ना, उसको बहुत ही सावधानी से सॉल्व करना है। जल्दबाजी में किसी भी बच्चे को वो सॉल्व नहीं करना। अभी आप देख सकते हो क्वेश्चन आप अपनी स्क्रीन पर अभी देख सकते हो। कमेंट में किसी को भी आंसर नहीं करना, सभी बच्चे पोल सेक्शन में जाके आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर 21, अब क्वेश्चन क्या है कि जो चित्र हमें दे रखा है उसमें दो कोण दे रखे हैं, एक फिगर में हमें दो एंगल्स दे रखे हैं, एंगल ए और एंगल बी। अब आपको ये बताना है कि क्या ए और बी शीर्षाभिमुख कोण है, क्या ये वर्टिकली Opposite Angles है? बहुत बढ़िया, ठीक है। अभी तक जितने भी बच्चों ने आंसर दिया सभी का सही है, ठीक है, बहुत बढ़िया, शाबाश। सभी बच्चे पोल सेक्शन में जाके आंसर करेंगे, सारे बच्चे पोल सेक्शन में जाके आंसर करेंगे। बहुत बढ़िया, शाबाश। कमेंट में कोई भी बच्चा आंसर लिखेगा नहीं। अच्छा, यस और नो लिखोगे, लिख सकते हो अगर आपका मन है तो, वैसे लिखने का कोई फायदा नहीं है, ठीक है। हाँ, बहुत बढ़िया, काफी बच्चे आंसर कर चुके हैं। दस सेकंड और वेट करते हैं, केवल दस सेकंड और वेट करेंगे, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। केवल दस सेकंड, जल्दी से अपना आंसर कीजिए। अगर कोई बच्चा बचा हुआ है तो जल्दी से अपना आंसर सबमिट कीजिए। केवल दस सेकंड बचे आपके पास।
दस सेकंड बचे पाँच सेकंड बचे फाइव सेकंड्स बचे हैं अभी केवल। Five four three two one ठीक है, समय समाप्त। चलिए, अब हम क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं कि ए और बी शीर्षाभिमुख कोण है या नहीं। अच्छा अभी हमने पढ़ा क्या था? पहले हम वो रिवाइज कर लेते हैं कि शीर्षाभिमुख कोण कैसे बनते हैं। मान लो मैं इसी तरह की दो लाइंस बना दूँ तो यहाँ चार कोण बनेंगे। कैसे? एक तो ये हो गया, मान लो ये हो गया कोण नंबर एक, मैं नाम दे रहा हूँ, आप कुछ भी नाम दे सकते हो। मैंने इसको नाम दिया कोण नंबर दो, इसको नाम दिया कोण नंबर पाँच, ठीक है? मैंने क्या अपनी मर्ज़ी से दे रहा हूँ तो कुछ भी नाम दे सकता हूँ। और मैंने इसको कोण नहीं दिया, कोण नंबर आठ। अब आप इनको एक, दो, तीन, चार भी दे सकते हो, दो, तीन, चार, पाँच भी दे सकते हो। नाम तो आप अपने हिसाब से रख सकते हो, नाम में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ से तो हमने देखा था कि जो ये आमने सामने वाले कोण होते हैं, एक और पाँच, एक और पाँच शीर्षाभिमुख हैं या वर्टिकली Opposite Angles हैं, और दो और आठ, दो और आठ भी वर्टिकली Opposite Angles हैं, ठीक है। अब चलिए इस चित्र पे आते हैं। यदि मैं इस चित्र में वही चार कोण बनाने की कोशिश करूँ तो एक तो ये वाला कोण होगा, ठीक है, कोण नंबर एक मान लिया, एक यही वाला कोण होगा, मान लो ये है कोण नंबर दो, एक ये वाला कोण होगा कोण नंबर तीन, और एक ये वाला कोण होगा कोण नंबर चार, ठीक है, कोण नंबर चार ये वाला होगा, ठीक है। अब आप बताओगे कि कोण दो के वर्टिकली अपोजिट एंगल कौन सा है? सभी बच्चे कमेंट में लिख के बताएँगे कि कोण दो का शीर्षाभिमुख कोण क्या है। अभी आप इस ब्लू वाले को भूल जाइए, ए को भूल जाइए, आपको कोण दो का शीर्षाभिमुख कोण बताना है, कोण दो का वर्टिकली अपोजिट एंगल बताना है। सभी बच्चे बताएँगे। बहुत बढ़िया, शाबाश, सभी का आंसर एकदम सही है कि कोण दो का शीर्षाभिमुख कोण है, रेड वाला कोण है, मैं रेड वाला बना रहा हूं, ये है कोण नंबर चार, ये क्या है, ये है कोण नंबर चार। मैंने दोनों को रेड से ही बना दिया है कि जो ये दो और चार हैं, कोण दो एंड कोण चार, ये तो शीर्षाभिमुख कोण है, ठीक है, ये तो मुझे पता चल गया। ये क्या है, ये शीर्षाभिमुख कोण है, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या है कि क्या ए और बी शीर्षाभिमुख है? तो यहाँ से हम क्लियरली देख सकते हैं कि बी तो दो के बराबर है और इसका शीर्षाभिमुख कोण होगा कोण चार, ना कि कोण ए। कोण ए क्यों नहीं होगा? मैं अब क्या कर रहा हूं, मैं इस पूरे को इरेज कर देता हूं। तो कोण ए अगर यहाँ से लेके यहाँ तक होता केवल, तो ये आमने सामने वाले कोण हो जाते। अभी क्या हुआ, अभी जैसे ये पूरा कोण बना है, ये पूरा कोण बना है जैसे ही, तो बी तो इसके जस्ट बगल में आ गया ना, अब तो इसके सामने रहा ही नहीं है। बी क्या आ गया, इसके बिल्कुल बगल में आ गया, इसलिए ए और बी शीर्षाभिमुख कोण नहीं होंगे या फिर वर्टिकली Opposite Angles नहीं होंगे। समझ में आया सभी के क्यों नहीं होंगे? क्योंकि इसमें तीन चार बच्चों ने गलत आंसर दिया था, बस इसलिए पूछ रहा हूं। सभी को समझ में आया कि ए और बी क्यों नहीं होंगे?
सभी बच्चे कमेंट में यस या नो लिख के बताएँगे। यस मतलब समझ में आ गया, नो मतलब समझ में नहीं आया। ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। बहुत बढ़िया, अगर ये सभी के समझ में आ गए तो बहुत बढ़िया। चलिए अब हम एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे क्वेश्चन को, तब अपना आंसर करेंगे। ठीक है, क्वेश्चन अब सभी अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन क्या है कि हमें इसमें भी एक चित्र दे रखा है और हमें ये बताना है कि उस चित्र में x का मान क्या होगा। सभी बच्चे बहुत ही सावधानी से अपने आंसर को सबमिट करेंगे, जल्दबाजी में कोई भी सबमिट नहीं करेगा। एक बच्चे ने अभी फिर से गलती कर दी है, एक बच्चे ने जल्दबाजी में फिर से गलती कर दी है। सभी बच्चे अभी मैंने हमने पढ़ा था ना, शीर्षाभिमुख कोणों के बारे में पढ़ा था, कैसे पहचानते हैं और उनके बीच में क्या रिलेशन होता है, क्या संबंध होता है, वो भी हमने पढ़ा। सभी बच्चे सावधानी से इसको सॉल्व करेंगे, जल्दबाजी ना करें, जल्दबाजी कोई नहीं करेगा। सभी बच्चे बहुत ही आराम से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। बहुत बढ़िया, काफी बच्चे आंसर दे चुके हैं, बहुत ही बढ़िया। पंद्रह सेकंड वेट करते हैं, सिंस ये भी बहुत ही आसान सवाल है, पंद्रह सेकंड और वेट करते हैं। पंद्रह से आ, कमेंट में कोई भी आंसर नहीं करेगा, कमेंट में कोई भी बच्चा आंसर नहीं करेगा। पंद्रह सेकंड और वेट करते हैं, जल्दी से अपने आंसर कीजिए। दस सेकंड्स बचे हैं, बहुत बढ़िया, अगर आपका हो गया तो बहुत बढ़िया। दस सेकंड और बचे, केवल दस सेकंड बचे, जल्दी से अपना आंसर कीजिए। केवल दस सेकंड और बचे हैं, जल्दी से सभी बच्चे अपना आंसर सबमिट करेंगे। बहुत बढ़िया, पांच सेकंड, लास्ट पांच सेकंड और बचे। Five four three two one, समय समाप्त। चलिए चलिए अब हम देख लेते हैं कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। निप्पी कुमार के नाम से जो भी बच्चा मैंने मना किया था ना, आप कुछ भी नहीं लिखोगे कमेंट में, आंसर से रिलेटेड आप कुछ भी नहीं लिखोगे। ठीक है, अब हमें क्या करना था, हमें x का मान ज्ञात करना था। पहले हम देखें कि x है कहाँ, x ये रहा, ठीक है, और हमें दे क्या रखा है, हमें ये दे रखा है कि ये वाला जो एंगल है वो 135 डिग्री का है। अब सभी कमेंट में ये लिख के बताओगे कि क्या जो x है ये वाला कोण और एक 135 डिग्री, क्या ये दोनों आपको शीर्षाभिमुख कोण लग रहे हैं? क्या ये आपको वर्टिकली Opposite Angles लग रहे हैं क्या? जल्दी से कमेंट में लिख के बताओ, क्या ये आपको आमने सामने वाले कोण लग रहे हैं? अगर हाँ तो ये शीर्षाभिमुख कोण होंगे। तो आपको ये बताना है कि क्या ये शीर्षाभिमुख कोण लग रहे हैं? बिल्कुल सही, ये शीर्षाभिमुख कोण ही है, बिल्कुल सही, ये वर्टिकली Opposite Angles हैं, सही बात है आपकी, शीर्षाभिमुख कोण है। अच्छा, अगर ये शीर्षाभिमुख कोण है तो हमने एक और चीज पढ़ी थी कि शीर्षाभिमुख कोण इक्वल होते हैं, vertically Opposite Angles are equal. ये आपको हमेशा याद रखना है कि शीर्षाभिमुख कोण हमेशा बराबर होते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि x और 135 बराबर हो जाएंगे।
एक्स और 135 अगर बराबर हो गया तो एक्स का मान तो यहीं से निकल के आ गया 135 डिग्री। ठीक है, यही तो हमें निकालना था, एक्स का मान 135 तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। तो क्या होगा? ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अब जल्दी से कमेंट में बता दो फाइनली कि आपको शीर्षाभिमुख कोण या फिर वर्टिकली अपोजिट एंगल समझ में आए या नहीं। सभी बच्चे लिख के बताएँगे, बहुत बढ़िया, सभी को समझ में आ रहा है, शाबाश, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ठीक है, चलिए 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 चलिए, अब हम अगला कॉन्सेप्ट स्टार्ट करते हैं। शीर्षाभिमुख कोण पढ़ लिया, अब हम पढ़ते हैं लकी के नाम से जो बच्चा आपका कहाँ डाउट है, आप ये बताओगे? लकी के नाम से जो बच्चा है आपका कहाँ डाउट है? लकी के नाम से जो भी बच्चा है आपको बताना पड़ेगा आपका कहाँ डाउट है, आपको कहाँ समझ में नहीं आया। आपका कोई डाउट है क्या? पहले तो ये बताओ वापस से, लकी के नाम से बस केवल केवल एक बच्चा बताएगा। अगर आपका कोई डाउट है तो कहाँ क्या समझाना है दोबारा? आप अनम्यूट करके भी बता सकते हो अगर आप चाहो तो। लकी सोखल के नाम से जो भी बच्चा है, देखो अगर आप बोलोगे नहीं तो मुझे नहीं पता चलेगा ना आपको डाउट कहाँ आया है। पूरा ही नहीं आया
पूरा ही नहीं आया समझ में।
आपने कित, अभी क्लास ज्वाइन की है क्या? या टाइम हो गया थोड़ा सा?
टाइम तो हो गया सर। पहले मैं बाहर गया
टाइम हो गया क्या?
पहले गया था सर।
आपकी आवाज कट रही है, आप दोबारा से बोलोगे क्या कह रहे हो?
एक बार सर बाहर गया था मैं एक बार तो समझ में नहीं आया। अब आया हूँ सर।
हाँ समझ में आ गया ना आपने गलती कहाँ की? आप क्लास को छोड़ के बाहर चले गए, फिर आपको समझ में नहीं आया। ठीक है, अब आपको क्या करना है, अभी तो हम आगे चलते हैं, आपको क्लास के लास्ट में रुक जाना है, फिर मैं दोबारा से एक्सप्लेन कर दूँगा, दोबारा से समझा दूँगा, घबराने की कोई बात नहीं है।
Okay sir.
क्लास के बाद में बस दो तीन मिनट के लिए रुक जाना, मैं आपको समझा दूँगा। ठीक है, अभी क्यों नहीं समझा रहा? क्योंकि सभी बच्चों को समझ में आ गया है तो उनका टाइम भी इसी में जाएगा। इससे अच्छा है हम अगला कॉन्सेप्ट पढ़े, आपको मैं फिर से क्लास के एंड में समझा दूँगा। ठीक है, अगले कॉन्सेप्ट का क्या नाम है? कोणों का रैखिक युग्म, लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स। अब इसका मतलब क्या है? ये तो बहुत ही ज्यादा आसान है। क्यों? क्योंकि कोई भी दो या दो से ज्यादा कोण यदि एक सीधी रेखा पर बने हुए हों, कोई भी दो या दो से ज्यादा कोण, ठीक है, एक सीधी रेखा पर बने हुए हों, तो वो कोणों का रैखिक युग्म कहलाता है, वो लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स कहलाता है। मतलब क्या हुआ कि मान लो एक सीधी रेखा है, आप यहाँ देख सकते हो कि ये वाली जो लाइन है, ये वाली जो लाइन है वो एक सीधी रेखा है। वो क्या है? वो एक सीधी रेखा है। ये वाली लाइन क्लियरली दिख रही है, अच्छा ये सीधी रेखा है और ये दोनों कोण, कौन सा कोण x और कोण y, ये दोनों एक सीधी रेखा पर बने हुए हैं। अगर ये सीधी रेखा पर बने हुए हैं तो ये क्या होंगे? ये लीनियर पेयर ऑफ़ एंगल्स होंगे, या जो x और y है, angle x and angle y है, वो कोणों के रैखिक युग्म कहलाएँगे। वो क्या कहलाएँगे? कोणों के रैखिक युग्म या फिर लीनियर पेयर ऑफ़ एंगल्स कहलाएँगे, कोणों के रैखिक युग्म कहलाएँगे। ठीक है, हाँ जी, शिवकांत के नाम से जो बच्चा आपका उदाहरण बिल्कुल सही है। ठीक है, अच्छा, एक सीधी रेखा पर बने हुए हैं तो कोणों के रैखिक युग्म कहलाएँगे। और हम ये भी पढ़ चुके हैं, सभी बच्चे कमेंट में लिख के बताएँगे कि एक सीधी रेखा पर बने हुए कोण का मान कितना होता है। एक स्ट्रेट लाइन पे मान लो मैं ये वाला कोण बना दूँ तो इसका मान कितना होगा, इसकी वैल्यू कितनी होगी हमेशा, इसकी वैल्यू कितनी होगी हमेशा? बहुत बढ़िया, सभी का आंसर एकदम सही है कि जो इसकी वैल्यू होगी वो हमेशा 180 डिग्री होगी। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब मैं यदि आपसे पूछूँ, इस सबको यहाँ से इरेज करके मैं इसको अगर इरेज कर दूँ और आपसे पूछूँ कि ये वाला जो एंगल है, ये वाला जो ग्रीन कलर का एंगल है, वो भी एक सीधी रेखा पर बना हुआ है, स्ट्रेट लाइन पर बना हुआ है, तो ये स्ट्रेट एंगल होगा, ऋजु कोण होगा, इसका मान भी 180 डिग्री होगा। अच्छा, अगर इसका मान 180 डिग्री होगा तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि यदि मैं x और y का सम करूँ, x और y को यदि मैं जोड़ूं तो उसका मान मुझे 180 डिग्री मिलेगा। उसका मान क्या मिलेगा? मुझे 180 डिग्री मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ से दो चीजें हमें क्या क्या सीखी। पहली ये कि यदि एक सीधी रेखा पर दो या दो से ज्यादा एंगल्स बने हुए हों तो वो लीनियर पेयर ऑफ़ एंगल्स कहलाता है या कोणों का रैखिक युग्म कहलाता है। दूसरा ये कि उन सभी का सम, उन सभी कोणों का जो योग है वो 180 डिग्री या फिर 180 डिग्री के बराबर होता है। ये समझ में आया क्या? दो चीजें यहाँ से कि एक सीधी रेखा पर बने हुए कोण वो होते हैं कोणों का रैखिक युग्म। अब सिंस सीधी रेखा पर बने हुए कोणों का जो सम है वो 180 होता है, इसलिए हम ये कहेंगे कि जो sum of linear pair of angles is equal to 180 degree, या फिर कोणों का जो रैखिक युग्म होते हैं उनका योग 180 डिग्री के बराबर होता है। बिल्कुल सही बात है, 180 डिग्री के जो कोण को हम स्ट्रेट एंगल भी कहते हैं। ठीक है, अगर आपको ये समझ में आया, हाँ, किसी का कोई डाउट है क्या? किसी बच्चे ने हैंड रेज किया है? नहीं, किसी ने नहीं किया, तो चलिए अब हम नहीं किया ना, कोई बात नहीं, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं। आगे क्या है, हम और उदाहरण से समझ लेते हैं। अब हमें क्या करना है, ये कोण दे रखा है 30 डिग्री और 150 डिग्री, और हमें ये बताना है कि क्या ये लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स हैं, क्या ये कोणों का रैखिक युग्म बनाते हैं, जल्दी से बताइए।
उदाहरण क्या है कि आप हमें एक दे रखा है थर्टी डिग्री, एक दे रखा है वन फिफ्टी डिग्री, एक दे रखा है तीस और दूसरा वन एक सौ पचास या फिर डेढ़ सौ। और हमें ये चेक करके बताना है कि क्या ये दोनों कोणों का रैखिक युग्म बनाते हैं। कैसे चेक करेंगे? दोनों का योग निकाल लो, सम कर लो दोनों का। तो हमने जैसे ही सम किया तो इसका सम आ गया 180 डिग्री। अच्छा, अगर 180 डिग्री आ गया, इसका मतलब क्या है कि ये दोनों कोणों का रैखिक युग्म बनाते हैं। ये लीनियर पेयर ऑफ़ एंगल्स हैं, कोणों का रैखिक युग्म, ये कोणों का रैखिक युग्म है। हाँ जी, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। अच्छा, एक तो आपसे ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं, दूसरा इस टाइप से पूछ सकता है। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि एक कोण तो हमें दे रखा है 45 डिग्री, दूसरा एंगल है ए, और हमें ए की वैल्यू निकालनी है कि ए क्या है। अब हमें यहाँ से ये दिख रहा है कि जो 45 डिग्री और ए है वो दोनों एक स्ट्रेट लाइन पर बने हुए हैं। वो कैसे हैं? एक सीधी रेखा पर बने हुए हैं। इसका मतलब ये लीनियर पेयर ऑफ़ एंगल्स बनाएँगे। अगर ये लीनियर पेयर ऑफ़ एंगल्स बनाएँगे तो दोनों का जो सम है या जो दोनों का योग है वो कितना होगा? वो होगा 180 डिग्री। इसका मतलब मैं क्या लिख सकता हूं? मैं लिख सकता हूं ए प्लस पैंतालीस डिग्री, मतलब इन दोनों कोणों का जो योग है वो 180 डिग्री होगा। अब यहाँ से ए की वैल्यू कितनी आएगी? वैसे सभी बच्चों ने कमेंट में आंसर किया है जो कि एकदम सही है, ठीक है। यहाँ से इसकी वैल्यू कितनी आएगी? जब हम 180 में से 45 डिग्री को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ए की वैल्यू 135 डिग्री आ जाएगी। तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं कि ए का मान होगा 135 डिग्री या 135 डिग्री। ये समझ में आया कि लीनियर पेयर ऑफ़ एंगल्स क्या होते हैं? जो एक सीधी रेखा पर बने हुए हों जितने भी कोण। अच्छा, उनका योग कितना होता है? 180 डिग्री होता है। बहुत बढ़िया, अगर ये समझ में आया है और हम क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करेंगे ये सभी समझ में आया? सभी को आया ना समझ में? यस और नो लिख के बताओ। अब यहाँ के बाद हम एक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, ठीक है। अच्छा, मैं क्या करता हूं, मैं अब इसको इरेज कर देता हूं। तो यहां हमने क्या सीखा, इसका जो सम है लीनियर पेयर ऑफ़ एंगल्स में सम या योग 180 डिग्री होता है। कोणों का योग क्या होता है? 180 डिग्री होता है। अभी आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं, हमने ना इससे पहले एक और जगह पढ़ा था जहां सम 180 डिग्री होता है, वो कौन से कोण थे, कौन से टाइप के एंगल थे वो? एक तो ये अभी पढ़ा ही है लीनियर पेयर ऑफ़ एंगल्स, इससे पहले हमने एक और पढ़ा था, वहां भी जो कोणों का योग है वो 180 डिग्री ही होता था। अच्छा, मैं हिंट के लिए बता दूं, हाँ जी बहुत बढ़िया, लिपि कुमार के नाम से, बहुत बढ़िया।
सप्लीमेंट्री।
सभी बच्चे बताएंगे, सभी बच्चे जिसको भी याद होगा।
अच्छा मैं बता दूँ कहाँ पढ़ा था? वहाँ हमने पढ़ा था कि एक तो नहीं 180 तो एक सिंगल होता है। अमन के नाम से जो बच्चा है 180 डिग्री तो एक अकेला कोण जब होता है तो हम उसे स्ट्रेट एंगल बोलते हैं बोलते हैं। मैंने बोला कि हमने इससे पहले और पढ़ा था कि जहाँ भी दो एंगल्स का सम 180 डिग्री होगा या दो कोणों का योग 180 डिग्री होगा तो हम उसको क्या बोलते थे इससे पहले? हाँ एक 90 था, एक 180 था। 90 को हम पूरक कोण बोलते हैं। अगर योग 90 है, योग 90 है तो हम उसको पूरक कोण बोलते थे। क्या बोलते थे? पूरक कोण या फिर कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स, पूरक कोण बोलते थे। इसी तरह से अगर योग 180 है, एक यहाँ पड़ा था तो हम उसको क्या बोलते थे? जल्दी से बताएँगे सभी बच्चे। ऑब्ट्यूस एंगल नहीं, ऑब्ट्यूस 180 नहीं होगा। सप्लीमेंट्री एंगल, बिल्कुल सही बात है, संपूरक कोण पढ़ा था, उसको हम क्या बोलते हैं? संपूरक कोण या फिर सप्लीमेंट्री एंगल्स। ठीक है, एक तो ये पढ़ा है हमने कोणों का रैखिक युग्म, कोणों का रैखिक युग्म है ये। इसमें भी क्या है, इसमें भी जो सम है वो 180 डिग्री है। और एक हमने पढ़ा था संपूरक या फिर सप्लीमेंट्री एंगल्स, और सप्लीमेंट्री एंगल्स में भी क्या होता है कि जो सम होता है वो 180 डिग्री होता है। ठीक है, रिफ्लेक्स एंगल नहीं, अगर आप टाइप उस तरह की बात कर रहे हो तो जो 180 डिग्री है वो स्ट्रेट एंगल ही होता है, ना ऑब्ट्यूस होता है ना रिफ्लेक्स होता है, कोई सा भी नहीं। अगर एग्जैक्ट 180 की बात कर रहे हैं तो नहीं, राइट कैसे हो जाएगा? राइट एंगल तो 90 डिग्री होता है ना। ठीक है, अच्छा अभी कोई भी कमेंट नहीं करेगा, मैं फिर से आपको एक्सप्लेन कर देता हूं मैं क्या समझाना चाह रहा हूं। मैंने आपको ये समझाया कि अभी अभी जो हमने पढ़ा कोणों के रैखिक युग्म में, अभी अभी हमने क्या पढ़ा कोणों के रैखिक युग्म में कि जो उसका एंगल्स का सम होता है या योग होता है वो 180 होता है। लेकिन इससे पहले हम एक और चीज पढ़ चुके हैं, संपूरक या फिर सप्लीमेंट्री एंगल्स में भी जो सम होता है या योग होता है वो 180 डिग्री होता है। ठीक है, ये दो पढ़ चुके हैं। अब आपका क्वेश्चन ये आना चाहिए था जो कि आपने नहीं पूछा, क्या आना चाहिए था कि सर फिर इन दोनों में अंतर क्या है? अगर दोनों का ही 180 डिग्री आएगा योग तो हम फिर ने, हम दोनों को अलग अलग क्यों पढ़ रहे हैं? कोई भी बच्चा बताएगा, अनम्यूट करके बता दो, कोई भी बच्चा बता सकता है अगले 10 सेकंड में।
क्या
सर इसका
टू एडजेसेंट एंगल का सम 180 है।
हाँ हाँ, एडजेसेंट एंगल्स का, और संपूरक में भी तो होता है, संपूरक में भी तो 180 हो सकता है, तो दोनों में अंतर क्या हुआ ये बताना है आपको। जो सप्लीमेंट्री, अच्छा आप यही पूछने वाले थे, बहुत बढ़िया। चलो आपको क्वेश्चन तो डाउट तो आया ये वाला, कोई बात नहीं। हाँ अभी आप बता दीजिए, अभी मैं पूछ रहा हूँ फिर मैं बताता हूँ कि दोनों में अंतर क्या होता है। पहले आप सोच लो, देखिए जरूरी नहीं है आप बताओ नहीं बताओ, कोई बात नहीं है, लेकिन आप कोशिश जरूर करो, ठीक है। क्वेश्चन क्या सभी को समझ में आ गया कि अभी अभी हमने पढ़ा है कि कोणों के रैखिक योग में, यानी कि लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स में भी कोणों का योग 180 डिग्री होता है, लेकिन इससे पहले हम सम, क्या
सर कितनी क्लास और रह गई? सर कितनी क्लास और रह गई?
ये वाली
यस सर.
अभी तो समय है ना, साढ़े छह बजे तक पढ़ेंगे। बारिश आ गई तो क्या हुआ, बाहर बैठ के पढ़ रहे हो क्या? ठीक है जल्दी से सब, क्या?
सर नीचे रेंज नहीं है। सर नीचे रेंज नहीं है ऊपर बारिश आ गई।
अच्छा ये आपका था क्या? बस थोड़ी सी देर, दस बारह मिनट की क्लास हो रहा है, ठीक है। आप कोशिश कर लो नीचे जैसे भी नेटवर्क आए। हाँ दोनों में ठीक है, अब मैं अंतर बता देता हूँ, सभी बच्चे सुनेंगे ध्यान से, सभी बच्चे सुनेंगे ध्यान से, दोनों में अंतर क्या होता है मैं अलग अलग उदाहरण लेके बताता हूँ, ठीक है। अच्छा ये तो हमने पढ़ ही लिया था, इनका योग 180 होता है और ये आसन्न कोण भी होते हैं। आसन्न कोण क्यों है? क्योंकि ये बिल्कुल पड़ोस पड़ोस वाले कोण होते हैं, ठीक है, इसलिए ये आसन्न कोण भी होते हैं, ये भी आप देख सकते हो। योग 180 होता है, ये तो पढ़ ही लिया था। और जो कोणों का योग में, ये हम अभी लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स की बात कर रहे हैं, रैखिक कोणों के युग्म की बात कर रहे हैं। इनमें जो ये दोनों कोण है वो आसन्न भी होते हैं, एडजेसेंट एंगल्स भी होते हैं ये, ठीक है। अब मैं वापस से उसी क्वेश्चन पे आता हूँ, ठीक है। उसके लिए हमने दो उदाहरण लिए हैं। पहले आप ये चेक करके बताओ, क्वेश्चन ये है कि इस वाले फिगर में कि क्या ये वाले दोनों कोण सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं, क्या ये संपूरक कोण हैं? क्वेश्चन ये है कि क्या ये संपूरक हैं, यस और नो लिख के बताना है। क्या ये संपूरक कोण है क्या इस वाले फिगर में? सभी बच्चे बताएँगे। अच्छा अमन, संपूरक की डेफिनेशन में बता देता हूं, जिनका योग 180 डिग्री हो उनमें कोई भी कंडीशन नहीं होती। संपूरक जिनका सम 180 डिग्री हो सप्लीमेंट्री एंगल्स कहलाते हैं। अब बताइए क्या ये संपूरक हैं? हाँ है ना, अभी सभी ने चेंज कर लिया ना, है बिल्कुल है। क्यों है? क्योंकि अगर मैं 30 और 150 को जोड़ूं, 30 और 150 को जोड़ूं तो 180 आएगा, ठीक है, तो ये संपूरक तो है, ठीक है। अब क्या ये लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स हैं क्या, ये और बताओ, कोणों के रैखिक युग्म है ये? लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स हैं क्या? लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स तो अभी अभी पढ़ा है, इसमें किसी का गलत नहीं होना चाहिए, ये तो बहुत ही आसान है। क्या ये दोनों कोण लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स हैं? क्या ये कोणों के रैखिक युग्म हैं? बिल्कुल हैं, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब हमने इसकी बात कर ली, अब हम राइट साइड की बात करते हैं। यहां बताइए क्या ये सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं क्या, ये संपूरक कोण है ये?
इस वाले डायग्राम में बात कर रहा हूँ मैं, ये जो दोनों कोण है 30 और 150 की क्या ये संपूरक कोण है? बिल्कुल सही है, सभी बच्चों ने एकदम सही आंसर दिया कि बिल्कुल सही बात है, ये संपूरक कोण है। ठीक है, हाँ जी, शिवकांत के नाम से जो बच्चा है, आप किसके लिए नो बोल रहे हो? मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, आप किसके लिए नो बोल रहे हो? शिवकांत के नाम से जो भी बच्चा है, आप बताओ आपका डाउट क्या है, ये बताओ, मुझे समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि आपने नो किसके लिए बोला है। अगर आपने इसके लिए बोला है कि ये संपूरक नहीं है तो ये संपूरक तो है। क्यों? क्योंकि दोनों का मैंने जब सम करके देखा या जो दोनों को जोड़ के देखा तो 180 डिग्री आया, और संपूरक में बस यही है कि सम 180 डिग्री आना चाहिए और कोई कंडीशन नहीं है। तो इसमें अगर सम 180 डिग्री आ गया, हाँ किसी को कोई डाउट है? नहीं, ठीक है, अगर सम 180 डिग्री आ गया तो संपूरक तो है। ठीक है, अगर ये संपूरक है तो अगला क्वेश्चन ये है कि क्या सभी बच्चे क्वेश्चन सुनेंगे, क्या ये Linear Pair of Angles हैं? क्या ये कोणों का रैखिक युग्म है? क्या ये कोणों का रैखिक युग्म है? क्या ये कोणों का रैखिक युग्म है? क्या ये Linear Pair of Angles हैं? यहाँ बच्चों के मिले जुले आंसर आ रहे हैं, किसी ने यस बोला, किसी ने नो। ठीक है, पाँच सेकंड और वेट करता हूँ, जल्दी से सोच के दोबारा से बता सकते हो कि दूसरे डायग्राम में क्या 30 डिग्री और 150 degree Linear Pair of Angles हैं? हाँ, बहुत बढ़िया, ठीक है, ज्यादातर का आंसर सही था कि ये Linear Pair of Angles नहीं है। अब क्यों नहीं है वो देख लो। Linear Pair of Angles या फिर कोणों के रैखिक युग्म में दोनों कोणों का एक सिंगल लाइन पर रहना जरूरी है। जैसे कि हमने यहाँ देखा, यहाँ एक सीधी रेखा पर थे ये दोनों कोण, ठीक है, तभी हमने इनको कोणों का रैखिक युग्म बोला। इसी तरह से इस वाले डायग्राम में, पहले वाले में भी एक सीधी रेखा पर थे, लेकिन जो दूसरे वाले डायग्राम में, दूसरे वाले डायग्राम में आप क्लियरली देख सकते हो कि ये एक सीधी रेखा पर नहीं है, हाँ, दे एडजेसेंट नहीं है, ये भी एक रीजन है। बिल्कुल सही बात है, सीमा रानी का, सीमा रानी के नाम से जो भी बच्चा है, बिल्कुल सही बात है कि ये आसन्न कोण नहीं है। और अभी हमने पढ़ा था ना कि सभी जो रैखिक कोणों का युग्म होता है वो आसन्न भी होते हैं, एडजेसेंट भी होते हैं, जबकि ये तो एडजेसेंट है ही नहीं। क्यों? क्योंकि ये तो अलग बने हुए, 30 डिग्री यहाँ अलग बना हुआ है और 150 डिग्री यहाँ अलग बना हुआ है। इसका मतलब ये यहाँ से कोणों का रैखिक युग्म नहीं होगा। ठीक है, अब मैं यहाँ से इतनी कहानी तो समझ लिया आपने। अब यहाँ से हमने क्या सीखा वो इंपॉर्टेंट है, ये सभी बच्चे अब ध्यान देंगे। यहाँ से हमने क्या सीखा, हमने ये सीखा कि जितने भी, जितने भी Linear Pair of Angles होंगे, जितने भी कोणों के रैखिक युग्म होंगे, वो संपूरक तो हमेशा होंगे। क्यों होंगे? क्योंकि उनका योग 180 तो होगा ही। ठीक है, तो जितने भी Linear Pair of Angles होंगे वो हमेशा सप्लीमेंट्री एंगल्स तो होंगे।
लेकिन इस वाले डायग्राम पे आते हैं, लेकिन जितने भी सप्लीमेंट्री एंगल्स होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो लीनियर पेयर ऑफ़ एंगल्स हों। क्यों? क्योंकि सप्लीमेंट्री में सम तो 180 हो जाता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है वो एक स्ट्रेट लाइन पर हो। अगर वो स्ट्रेट लाइन पर नहीं होंगे तो वो लीनियर पेयर ऑफ़ एंगल्स नहीं होंगे। समझ में आया कि ये संपूरक तो हैं, लेकिन कोणों का रैखिक युग्म नहीं है। इसका मतलब सभी संपूरक कोण कोणों का रैखिक युग्म नहीं होता है। जो कॉम्प्ली सॉरी सप्लीमेंट्री एंगल्स होते हैं, वो लीनियर पेयर ऑफ़ एंगल्स नहीं होते, ऐसा ज़रूरी नहीं है। ठीक है? हाँ ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। हो सकता है लीनियर पेयर ऑफ़ एंगल्स हो जाए, हो सकता है नहीं हो। ठीक है? ये दोनों में अंतर समझ में आया? ठीक है, अब मैं इसको इरेज करके ना एक बहुत ही सिंपल सा अंतर बता देता हूँ कि ये भी सप्लीमेंट्री है, ये ये दोनों भी सप्लीमेंट्री है और ये दोनों भी सप्लीमेंट्री है। तो सप्लीमेंट्री तो सभी हो सकते हैं जिनका योग 180 हो, उनका सीधी लाइन पे होने से कोई मतलब नहीं है, ठीक है? और दूसरा अंतर क्या है कि जो कोणों का रैखिक योग है उसमें एक सिंगल, एक ही चित्र में होता है या एक ही फिगर में दोनों एंगल्स होते हैं, जबकि संपूरक कोण में एक में भी हो सकते हैं और अलग अलग फिगर में भी हो सकते हैं। जबकि संपूरक कोण में क्या है कि अलग अलग भी हो सकते हैं। पहले उसमें क्या था कि 30 और 150 एक ही उसमें थे, ठीक है, लेकिन दूसरे में 30 और 150 अलग अलग में थे। तो संपूरक तो ये हैं, लेकिन लीनियर पेयर ऑफ़ एंगल्स केवल पहले वाला है। बहुत बढ़िया, अगर ये आपके समझ में आया है तो चलिए अब हम क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 23, सभी बच्चे पोल सेक्शन में इसका आंसर करेंगे, सभी बच्चे पोल सेक्शन में इसका आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर 23, क्वेश्चन क्या है? पाँच मिनट की ओर बची है, पाँच मिनट की ओर बची है। निप्पी कुमार के नाम से जो भी बच्चा है, पाँच मिनट की ओर क्लास बची है, ठीक है। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है कि जो चार ऑप्शंस दे रखे हैं उनमें से आपको लीनियर पेयर ऑफ़ एंगल्स कौन से हैं, लीनियर पेयर ऑफ़ एंगल्स कौन से हैं, यानी कि कोणों का रैखिक युग्म कौन सा बना रहे हैं। जल्दी से आंसर कीजिए, पाँच मिनट की क्लास बची है, इसके बाद एक और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे फिर क्लास खत्म हो जाएगी। इसके बाद एक और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और क्लास खत्म हो जाएगी। पहले ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, सभी बच्चे आंसर करेंगे। बहुत बढ़िया, काफी बच्चों ने आंसर दिया, सभी का सही है अभी तक तो। हरपाल के, हरपाल संधा के नाम से जो भी बच्चा है, आपने गलती की है कि आपने कमेंट में आंसर लिख दिया है, जबकि हमें हर बार बोलते हैं कि कमेंट में किसी को भी अपना आंसर नहीं लिखना। हाँ कोई बात नहीं, लेकिन आपको ये हमेशा याद रखना है। सभी बच्चे याद रखेंगे कि कमेंट में अपना आंसर कभी भी ना लिखें जब तक कि मैं ना बोलूं। सभी बच्चे जब क्वेश्चन आपको दिखता है उसका पोल सेक्शन में ही आंसर देंगे, ठीक है। बहुत बढ़िया, शाबाश। क्वेश्चन आपको आराम से समझ में आ गया कि which of the following is a linear pair of angles.
हेलो, रुको रुको, नहीं, आपस में अगर ऐसा करोगे, लड़ोगे, हाँ जी बिल्कुल सही बात है, आप आपस में एक दूसरे को नहीं बोलोगे, ठीक है? कोई अब कोई कुछ नहीं कहेगा। अगर आपने कमेंट में किया तो एक तो मैं कमेंट बंद कर दूँगा और किसी बच्चे ने किया तो फिर क्लास से भी निकाल दूँगा। तो इससे अच्छा आपस में बात ना करें, मैं बैठा हूँ ना क्लास में, तो घबराने की बात नहीं, कोई आपस में कोई भी बच्चा बात नहीं करेगा। क्वेश्चन पे आते हैं वापस, क्वेश्चन पे आते हैं वापस। क्वेश्चन ये है कि चार जो ऑप्शंस आपको दे रखे हैं उनमें से कौन सा एक कोणों का रैखिक युग्म है। बहुत बढ़िया, काफी बच्चे आंसर दे चुके हैं। दस सेकंड और वेट करते हैं, केवल दस सेकंड और वेट करते हैं। जल्दी से अपना आंसर कीजिए, केवल दस सेकंड और वेट करते हैं। पाँच सेकंड बचे हैं, five four three two one, समय समाप्त। चलिए अब इसको समझ लेते हैं। अरे इसको समझने की तो शायद इतनी जरूरत है ही नहीं, ये तो बहुत ही आसान है। क्यों? क्योंकि हमें पूछा था कि कोणों का रैखिक युग्म कौन सा है, और हमने ये पढ़ चुके हैं कि कोणों का रैखिक युग्म क्या होता है। ये लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स का होता है जहाँ एक सीधी लाइन पर कोण बने हों, और ऑप्शन ए में मैं देख सकता हूं कि ये दोनों कोण एक सीधी लाइन पर बने हैं, ठीक है, इसलिए ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अच्छा बी में देख लेते हैं, तो बी में यदि ये वाली लाइन इस तरह से होती, ये लाइन ना होके ये वाली लाइन होती और ये एंगल ए यहाँ तक होता पूरा, यहाँ से यहाँ तक, तो ये linear pair of angle, this is example. क्या अच्छा ये एग्जाम्पल भी था, हाँ कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी बच्चों ने गलत किया। देखो एग्जाम्पल था फिर भी गलत किया है। बहुत बढ़िया, आपका सही है तो बहुत ही बढ़िया, ठीक है। तो इसलिए ऑप्शन बी गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों कोण एक सीधी रेखा पर नहीं है। इसी तरह से ऑप्शन सी भी गलत हो जाएगा क्योंकि ये भी एक सीधी रेखा पर नहीं है, ठीक है। ये भी एक तो इस तरह की लाइन है और एक इस तरह की लाइन है जो कि सीधी नहीं है। इसी तरह से ऑप्शन डी भी गलत है क्योंकि ये भी एक इस तरह की लाइन है और एक इस तरह की लाइन है, तो दोनों एक बिल्कुल सीधी रेखा पर नहीं है, ठीक है, इसलिए डी भी गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है, ठीक है। अब आज का लास्ट क्वेश्चन, बस एक मिनट और लूँगा आपका लास्ट क्वेश्चन। अब आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो क्वेश्चन नंबर 24, ये आज का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, ये आज का लास्ट क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन क्या है कि एक हमें डायग्राम दे रखा है और उसमें एक कोण तो है एक्स, दूसरा है 152 डिग्री या एक सौ बावन डिग्री, और हमें यह बताना है कि एक्स का मान क्या होगा। बहुत ही आसान सवाल है, बहुत ही आसान सवाल है। अगर आपको कॉन्सेप्ट पता होगा तो अगले ही स्टेप में आपका आंसर आ जाएगा। बहुत ही बहुत ही आसान सवाल है, जल्दी से। हाँ बहुत बढ़िया, काफी बच्चे आंसर कर चुके हैं, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। इसका ना गलत नहीं होना चाहिए, हो गया ना, बहुत बढ़िया, शाबाश, हो गया तो बहुत ही बढ़िया। इसका ना आपका गलत नहीं होना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही सरल सवाल है।
ठीक है, लास्ट 20 सेकंड और रुकते हैं, 20 सेकंड्स और रुकते हैं, फिर हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। बहुत बढ़िया, काफी बच्चे हालाँकि आंसर दे भी चुके हैं, अभी तीन चार बच्चे और बचे हैं। 20 सेकंड है, ठीक है, 15 सेकंड और बचे हैं, 15 सेकंड्स आर रिमेनिंग, 15 सेकंड्स और बचे हैं, हो गया ना, बहुत बढ़िया। हाँ जी, जतिन के नाम से जो भी बच्चा, आपका कोई डाउट, हैंड रेज किया था आपने, कोई बात नहीं, शायद गलती गलती से हुआ था। हाँ, 10 सेकंड और बचे हैं, वापस से क्वेश्चन पे आते हैं, 10 सेकंड्स और बचे हैं, 10 सेकंड और बचे हैं, लास्ट 5 सेकंड्स, लास्ट 5 सेकंड और बचे हैं, 5 4 3 2 1, ठीक है, समय समाप्त। चलिए अब हम इस क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं। लास्ट हम एक या दो मिनट में क्लास खत्म करते हैं। क्वेश्चन क्या है कि जो हमें ये डायग्राम दिया गया है उसमें x का मान क्या है। अच्छा, अभी छोड़ के कोई नहीं जाएगा क्योंकि अभी अगली क्लास की बात करेंगे, क्योंकि अभी दिवाली आने वाली है ना, तो क्लास कब होगी ये अभी बात करेंगे। तो एक या दो मिनट और लगेगा बस। X का मान, अच्छा हमें ये दोनों पता है कि ये दोनों लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स है क्योंकि ये इस वाली सीधी रेखा पर बने हुए हैं। अगर ये लीनियर पेयर ऑफ एंगल्स हैं या फिर या फिर कोणों का रैखिक योग है, तो इन दोनों का जो योग है, सम है, वो 180 डिग्री के बराबर होगा। अगर ऐसा है तो x का मान यहाँ से निकाल सकते हैं हम 180 डिग्री माइनस एक सौ बावन डिग्री, और जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आप, आपको यहाँ से मिलेगा 28 डिग्री, यानी कि x का मान कितना आ गया 28 डिग्री। और अगर मैं ऑप्शंस में से देखूँगा तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। बिल्कुल सही बात है, 28 डिग्री आ गया तो ऑप्शन बी करेक्ट है। पहले ये बताओ ये समझ में आया कि नहीं, सभी को ये समझ में आया या नहीं? सभी बच्चे बताएँगे समझ में आया या नहीं? ठीक है, बहुत बढ़िया। अगर सभी को समझ में आ गया तो बस क्लास यहीं खत्म होती है। अच्छा नहीं नहीं, अभी अगली क्लास की बात कर लेते हैं, फिर बाय बोलते हैं अगली क्लास की। अब ये बताओ आपकी अगली क्लास आपके शेड्यूल के हिसाब से फ्राइडे को होनी है, और फ्राइडे को है गोवर्धन। हरियाणा में बात करनी है आपको, हरियाणवी में बात करनी है क्या? अच्छा नहीं, हाँ आप फ्राइडे को है गोवर्धन, तो आप ये बताओ ये आपको क्लास लगानी है नहीं, आपके ऊपर है। अगर आप चाहते हो कि छुट्टी चाहिए तो नहीं लगाएँगे, अगर आप चाहते हो कि क्लास लगनी चाहिए तो लगा देंगे। आप बताइए, आप यस और नो, क्लास लगनी चाहिए नहीं? यस और नो लिख के बताओ, यस और नो लिख के बताओ सभी बच्चे की क्लास लगनी चाहिए या नहीं। अच्छा मिला जुला आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया। अच्छा सर ठीक है, ठीक है। अच्छा आप लोगों की डिमांड पे क्लास होगी फ्राइडे को, बिल्कुल, क्योंकि आप सभी लोग चाहते हो कि क्लास हो तो क्लास होगी।
कहीं जाना है सर? अच्छा आपको कहीं जाना है, ओके। अच्छा एक और अनाउंसमेंट, पहला तो ये क्लास का होगा, फ्राइडे को एक क्लास होगी, तो हम क्या करेंगे कि हम थोड़ा सा ज्यादा कवर नहीं करेंगे, थोड़ा सा ही कवर करेंगे। नहीं, टाइम चेंज नहीं हो सकता, सॉरी, टाइम फाइव साढ़े पांच से साढ़े छह ही होगा, मैं मान रहा हूँ, क्योंकि काफी बच्चे ऐसे हैं जिनके पास मोबाइल नहीं होता है, तो हमें उनका भी ध्यान रखना है। काफी बच्चे ऐसे हैं जिनके पास मोबाइल साढ़े पांच बजे ही आना है। अभी वापस आता हूँ, सरिता देवी के नाम से जो बच्चा, उन्होंने बोला है कहीं जाना है। अच्छा, तो उसके लिए हमने आजकल क्या किया है, आप सभी को पता है ना, इन क्लासेस की रिकॉर्डिंग होती है, सभी को पता है कि ये बताओ कि जो क्लास हम अभी करते हैं ना डेली, सभी की रिकॉर्डिंग होती है, सभी को पता है? हाँ, बहुत बढ़िया। अगर आप सभी को पता है तो हम ये रिकॉर्डिंग करते क्यों है, मैं उसका पर्पज बता देता हूँ। तो कई बार क्या होता है, जैसे भी सरिता देवी के नाम से जो बच्चा उन्होंने बताया उनको कहीं जाना है क्योंकि उनको कोई जरूरी काम होगा। इसी तरह से किसी की हो सकता है तबीयत खराब हो जाए तो वो क्लास ज्वाइन नहीं कर पाए। तो हम क्या करते हैं, हम सभी बच्चों को क्लास के बाद अब लिंक भेजना स्टार्ट कर देंगे इस क्लास की रिकॉर्डिंग की। तो मान लो अगर आपसे क्लास रह भी जाती है, ठीक है, तो आप रिकॉर्डिंग देख सकते हो। हालांकि मैं एक और बात बता दूं कि अगर आपको ऐसा लग रहा है कि केवल रिकॉर्डिंग देखने से काम चल जाएगा तो ऐसा नहीं है। क्यों? क्योंकि आपके कई बार डाउट्स भी आते हैं और आप अगर आप रिकॉर्डिंग देखोगे तो डाउट्स क्लियर कैसे कर पाओगे। इसलिए लाइव क्लास हमेशा फायदे की होती है कि अगर लाइव क्लास में आओगे तो फायदा ज्यादा होगा। क्यों? क्योंकि अगर आपका कोई डाउट है तो आप मुझसे अपने डाउट्स भी पूछ सकते हो। लेकिन यदि आप किसी कारण से, हाँ, किसी को कुछ कहना है, जय भगवान नागर के नाम से जो बच्चा है, हाँ जी, अच्छा म्यूट कर लिया आपने। अच्छा, होमवर्क नहीं देते हैं, ठीक है, होमवर्क वैसे मैं दे सकता हूँ, अभी आप छुट्टियां हैं ना, इनको आराम से मनाइए, दिवाली की छुट्टियों को आराम से मनाइए बिना किसी टेंशन के, आराम से सभी वो बच्चे, हाँ सभी आराम से मनाइए। फिर फ्राइडे को मिलते हैं, तभी होमवर्क दे दूंगा मैं। फ्राइडे को आपकी क्लास होगी। Okay, happy Diwali everyone, Diwali, हाँ happy Diwali, happy Diwali, bye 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 everyone. अच्छा, अगर किसी का डाउट है, एक बच्चे का डाउट था, प्लीज आप रुक जाना, एक बच्चे का डाउट था, प्लीज आप रुक जाना। बाय एवरीवन, बाकी को बाय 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 एवरीवन।